मंगलवार सुभा छाएंसा गाउं में उस समय हड़कंप मचवया जब गाउं के लोगों ने फाइरिंग की आवाज सुनी दरसल गाउं का ही एक यूवक अपने घर की छट पर चड़ कर हवाई फाइरिंग करने लगा फाइरिंग होते देख मौके पर पुलिस बल मौके पर पहुच गई लेकिन यूवक एक की बाद एक फाइरिंग करता रहा और तकरीबन चार घंटे में 25 राउंड फाइरिंग कर दी यूवक को उतारने में पुलिस के पसी ने छूट गए लेकिन अपने एक रिष्टिजाय की बात मान कर आखिरकार वह यूवक नीचे उतर गया यूवक के परिष्णों की माने तो वह दिमागी रूप से कमजोर है उसका इलाज भी चल रहा है परिष्णों का ये भी कहना है कि कुछ दिनों पहले उनके घर में चोरी हो गई थी जिसको लेकर भी वह काफी परेशान था हालाकि परिष्णों को ये नहीं मालूम की ये यूवक रिवालवर कहां से लाया है पुलिस का मामला कि आज से मतलब पांस तारी को हमारे घर से चोरी होगी थी उसमें कैस हमारे फॉन वगएरा चोरे थोड़ा उनकी तरब से भी दिमाग में और टेंशन लगी पड़ी है उनको तो उसकी वज़े से थोड़ा दिमाग और अपसेट हो गया तो इस कारण पता ना कहां से यह तियार लाएं कहां से क्या सामाना आया हमें कुछ नहीं पता इसके बारे में पुलिस भी अब यूवक से पूछताच कर हवाई फाइडिंग करने का सही कारण पता लगाने की कोशिश में जूटी है और साथ ही साथ पुलिस यह भी पता लगाएगी कि आखिरकार यह रिवॉल्वर और कार्थूस यह यूवक कहां से लाया है